नमस्कार दोस्तों, तो फाइनली azerbaijan और armenia के बीच में एक पीस डील साइन हुआ है और इसको कराया गया है रशिया के द्वारा। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में तो जानेंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको यहाँ पर इसकी लोकेशंस बता देता हूँ ताकि सब कुछ आपका क्लियर हो जाए। इसके लिए हमें यहाँ पर थोड़ा सा जूम आउट करना पड़ेगा और हमें जाना होगा वेस्टर्न साइड में। वेस्टर्न साइड में हम जाएंगे तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये है आपका दो वाटर बॉडी, एक है आपका ब्लैक सी वेस्टर्न साइड में और ईस्टर्न साइड में आपको दिख रहा होगा कैस्पियन सी। इन दोनों वाटर बॉडीज के बीच में एक माउंटेन है जिसको कहा जाता है कॉकेसस माउंटेन, और इसी पर्टिकुलर माउंटेन के नाम से ये जो पूरा रीजन है इसको कहते हैं कॉकेसस रीजन। और इस कॉकेसस माउंटेन के सदर्न साइड में आप देखोगे तो यहां पर दो इंपॉर्टेंट देश हैं। यहां पर आप देख रहे हैं यह है आपका azerbaijan और इधर आपको देखने को मिलेगा armenia. और इन दोनों देश के बीच में यहां पर एक छोटा सा रीजन है जिसको कहा जाता है Nagorno Karabakh region. और इसी पूरे रीजन को लेकर इन दोनों देश के बीच में पिछले कई सालों से यहां पर प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं और रिसेंटली यहां पर पिछले डेढ़ महीने से बहुत ज्यादा जो संकट है एक तरह से गहरा गया था। लेकिन फाइनली यहां पर रशिया की मध्यस्थता में आप कह सकते हो कि दोनों देश के बीच में एक नया पीस डील साइन हुआ है। आप यहां पर न्यूज में देख सकते हो, Armenia Azerbaijan and Russia sign Nagorno Karabakh peace deal. तो यहां पर हम जानेंगे बेसिकली ये जो पीस डील है इसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं और यहां पर किस देश को फायदा हुआ है, किस देश को नुकसान हुआ है, इन सब चीज के बारे में मैं आपको बताऊंगा बेसिक से। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ LIVE के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो इसकी हम शुरुआत करेंगे दोस्तों, बेसिक्स मैं आपको बताऊंगा पहले, ताकि अगर आप में से किसी को भी इसके बारे में नहीं पता है तो सब कुछ आइडिया लग जाए। तो ये जो मैंने अभी आपको रीजन दिखाया Nagorno Karabakh region, तो ये है कहां? जैसे कि मैं आपको बता रहा था कैस्पियन सी है इस साइड और इधर है आपका ब्लैक सी। तो यहां पर आप देखेंगे ये है azerbaijan और इधर आपको दिखेगा armenia. ये जो ब्लू कलर है ये कुछ नहीं है, ये वाटर बॉडी है अगेन armenia के अंदर। और armenia की कैपिटल है यरवान और azerbaijan की कैपिटल यहां पर है बाकू। और यहां पर बीच में ये टेरिटरी जो लाल कलर में आप देख रहे हो इसी को कहा जाता है Nagorno Karabakh. तो अगर आप एक क्वेश्चन पूछेंगे कि इंटरनेशनली ये जो रीजन है, ये जो Nagorno Karabakh region है रेड कलर में, ये किस देश के अंदर आता है, मतलब इंटरनेशनली ज्यादातर देश किसको इसका पार्ट मानते हैं, तो ज्यादातर बताया जाता है कि azerbaijan को का पार्ट है, ऐसा इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया जाता है। लेकिन एक चीज याद रखना कि वहां पर जो लोग रूल कर रहे हैं वो आपके armenia के सेपरेटिस्ट हैं। मतलब कि यहां पर बताया जाता है कि वो यहां से आजादी चाहते हैं और वो armenia या फिर वो अपना एक इंडिपेंडेंट रीजन चाहते हैं बेसिकली। तो armenia का शासन है एक तरह से कह सकते हो, armenia के जो लोग हैं, एथनिक पॉपुलेशन है वहां की, वो वहां पर शासन कर रहे हैं। एक और चीज मैं आपको बता दूं कि azerbaijan जो है वहां पर मुस्लिम बहु इलाका है, ये मुस्लिम मेजोरिटी देश है, और जो armenia है ये आपका क्रिश्चियन मेजोरिटी देश। तो यहां पर सबसे पहले क्या हुआ था कि सोवियत एरा से ये पूरा मामला चलता आ रहा है। आपको पता है कि यूएसएसआर था पहले, आगे चलकर 1980s में यहां पर क्या हुआ, डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट हो, स्टार्ट हो गया और कोलैप्स होना स्टार्ट हो गया। तो ये जो armenia रीजन की पार्लियामेंट थी उस पर्टिकुलर रीजन की, उन्होंने उस समय क्या किया कि एक वोटिंग कराई और यहां पर armenia ने कह दिया कि ये जो पूरा रीजन है ये हमारा रीजन होगा, लेकिन यूएसएसआर इससे मना कर दिया। यूएसएसआर का कहना था कि नहीं, हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो यहां पर क्या होने लगा, आगे चलकर धीरे धीरे armenia और azerbaijan दोनों के बीच में यहां पर हमेशा लड़ाई देखने को मिलती थी इस पूरे रीजन को। लेकिन आगे चलकर क्या होता है, 1994 में फाइनली रशिया ने एक सीज फायर एग्रीमेंट कराया दोनों देश के बीच में और उसके बाद से थोड़ी बहुत शांति देखने को मिलती है और बीच बीच में लगातार यहां पर आपको लड़ाई देखने को मिलेगी। तो बेसिकली फाइनल यहां पर क्या है, यहां पर यह चीज है कि ये जो रीजन है इंटरनेशनली तो रिकॉग्नाइज किया जाता है कि azerbaijan का पार्ट है, लेकिन यहां पर जो शासन है, जो रूल है, वो आप कह सकते हो कि armenia की जो एथनिक पॉपुलेशन है उनके द्वारा ये रूल किया जाता है और वहां के लोग इस पूरे रीजन को बुलाते हैं Nagorno Karabakh ऑटोनॉमस ओब्लास्ट। तो इस इस नाम से इसको बुलाया जाता है। तो यहां पर ये कॉन्फ्लिक्ट कब स्टार्ट हुआ, ये रिसेंट वाला मैंने आपको बताया, हमेशा से यहां पर कॉन्फ्लिक्ट रहा है। तो ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर के मॉर्निंग से ये पूरा यहां पर जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट है वो वापस से स्टार्ट होता है और इस बार का कॉन्फ्लिक्ट थोड़ा सा डिफरेंट था, इतना ज्यादा गहरा गया था कि दोनों देश में यहां पर मार्शल लॉ लगा दिया गया। इनफैक्ट आपको याद होगा हमारे भारत के कई सारे मीडिया ने तो यहां पर वर्ल्ड वॉर थ्री डिक्लेयर कर दिया था, कुछ इस तरह का सिचुएशन इसको बताने की कोशिश की जा रही थी, ऐसा भी नहीं था, लेकिन हाँ सिचुएशन थोड़े से टेंस हो गए थे। लेकिन यहां पर अगर आप मीडिया रिपोर्ट्स और कई सारे ऑर्गेनाइजेशन की बात करिए तो जो रिसेंट का कॉन्फ्लिक्ट है जो कि सत्ताईस सितंबर से स्टार्ट हुआ था, इसका मेन रीजन है azerbaijan. azerbaijan बेसिकली चाहता था कि ये जो कुछ रीजन्स हैं Nagorno Karabakh के, उसको हम यहां पर ले लें, खुद के कंट्रोल में ले लें, क्योंकि यहां पर कंट्रोल किसका है, जो armenia की एथनिक पॉपुलेशन है, जो सेपरेटिस्ट हैं, उनका यहां पर कंट्रोल है। लेकिन azerbaijan ने रिसेंटली यहां पर स्टार्ट किया कि इसके कुछ कुछ रीजन जो हैं वो हम अपने पास रख लेते हैं। तो यहां पर यह पूरा मुद्दा चल रहा था। तो फाइनली जाकर टेंथ ऑफ नवंबर को अब क्या हुआ है कि रशिया ने एक पीस डील कराई है बिटवीन armenia एंड azerbaijan, और यह बताया जा रहा है कि इसमें करीब बारह सौ लोगों की ऑलरेडी जान जा चुकी है। आप सोचिए कितना बड़ा नंबर होता है इतने छोटे कंट्रीज में। और यहां पर जो रशिया के प्रेसिडेंट हैं, azerbaijan के प्रेसिडेंट हैं और armenia के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, इन सबके द्वारा मिलकर यह पीस डील साइन कराया गया है। और यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता देता हूं कि पहले भी यहां पर कई सारे सीज फायर एग्रीमेंट कराए गए थे, लेकिन अभी तक वो सक्सेसफुल नहीं रहे हैं। तो लेट्स सी कि क्या ये भी होता है कि नहीं, बट लार्जली ऐसा माना जा रहा है कि कंट्रीज यहां पर एग्री हो गई हैं और ये हो सकता है कि यहां पर अब और ज्यादा टेंशन देखने को नहीं मिलेगा। तो अब ये पीस डील क्या है बेसिकली, इसको आपको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहां पर सबसे पहला तो ये बोला गया है कि अभी का जो प्रेजेंट का सिचुएशन है उसको मेंटेन किया जाएगा, जिसके पास जितना जो लैंड है जिन्होंने ऑक्यूपाई कर रखा है वो उतने ही पोजीशंस पर रहेंगे। अब इससे कुछ चेंजेस नहीं होने वाला। अब इसकी वजह से क्या हुआ है कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ सितंबर से azerbaijan ने क्या किया था, यहां पर स्टार्ट कर दिया था रीजन्स को अपने पास ऑक्यूपाई करना। तो अभी तक बताया जा रहा है कि 15 से 20 परसेंट का जो रीजन है वो azerbaijan ने Nagorno Karabakh का ऑक्यूपाई कर लिया है और इसलिए यहां पर माना जा रहा है कि armenia की तरह armenia की एक तरह से हार देखने को मिल रही है और azerbaijan ने क्योंकि यहां पर पहले से ही 15-20 परसेंट ऑक्यूपाई कर लिया एरिया और यहां पर azerbaijan एक तरह से आप कह सकते हो कि इस पीस डील से खुश है और जो armenia के लोग हैं वो इससे खुश नहीं है। एग्जैक्टली आप देख सकते हो यहां पर क्या होगा कि धीरे धीरे टाइम फ्रेम के फ्रेम के अंदर जो armenia है वो अपने फोर्सेस हटाएगा, azerbaijan क्या करेगा कि उन्होंने जो ऑक्यूपाई कर लिया है वो उनके कब्जे में ही रहेगा। आप देख सकते हो ये जो डार्क कलर में आप देख रहे हैं ना, ये डार्क कलर ब्लू से है, ये azerbaijan ने ऑक्यूपाई कर लिया। इवन नॉर्दर्न साइड में भी आप देखोगे यहां पर भी ऑक्यूपाई कर लिया है। तो ये अब आप कह सकते हो कि azerbaijan का पार्ट हो गया है। लेकिन यहां पर जो कुछ रीजन्स हैं, अब यहां पर armenia अपनी फोर्सेस हटाना स्टार्ट करेगा और यहां पर बताया जा रहा है कि जो रशिया है वो अपनी पीस कीपिंग फोर्स भेजेगा जो कि बाउंड्री पर लगाई जाएंगी ताकि यहां पर दोनों देशों के बीच में जो टेंशन हैं वो ना हो। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज बताता हूं, यहां पर एक कॉरिडोर है जिसको कहा जाता है लाचिन कॉरिडोर। आपके exam में आ सकता है, very very important. Lachin corridor basically क्या है, आप देख सकते हो कि जो azerbaijan है दोस्तों वो सिर्फ ये वाला पार्ट नहीं है, आप देखेंगे ये वाला कॉर्नर है ना, यहां पर भी azerbaijan का पार्ट है। ये एक तरह से टू नेशन थियरी आप कह सकते हो कि azerbaijan यहां पर भी पार्ट है और इस साइड वाला भी पार्ट है। तो अब यहां पर लोगों को तो जाना पड़ेगा azerbaijan से इस वाले जो है टेरिटरी के अंदर। तो यहां पर एक कॉरिडोर बनाया गया है, यहां से आप देख सकते हो ये कॉरिडोर है क्रॉस करने के लिए, इसी को कहा जाता है लचिन कॉरिडोर। इस कॉरिडोर पर भी यहां पर पीस कीपिंग फोर्स लगाए जाएंगे रशिया के द्वारा और बताया जा रहा है कि रशिया करीब दो हजार अपने फोर्सेस को यहां पर डिप्लॉय करेगा। लेकिन इसके अलावा एक और क्वेश्चन है कि इस पूरे वॉर के बीच में यहां पर बारह सौ लोगों की मृत्यु तो हुई थी, इसके अलावा बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ पीपल यहां पर डिस्प्लेस हो गए थे, इंटरनली डिस्प्लेस हो गए थे, दूसरी जगह चले गए थे। तो अब इस पीस डील के थ्रू बताया जा रहा है कि जो जो लोग डिस्प्लेस हो गए थे उनको वापस से उनकी टेरिटरी दे दी जाएगी, वो वापस अपने घर आ सकते हैं। लेकिन यहां पर जैसा मैंने बताया कि armenia के अंदर लोग खुश नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ जो azerbaijan है वहां पर कई सारी खुशियां मनाई जा रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ armenia के अंदर वहां का जो कैपिटल है वहां पर भी टेंस माहौल देखने को मिल रहा है। वहां पर जो सपोर्टर्स हैं, वहां पर जो लोग हैं, उन्होंने कई सारे गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पर ऑक्यूपाई कर लिया है, कुछ कुछ चीजें वहां पर इस समय देखने को मिल रही हैं। लेकिन इस सब के बीच में यहां पर एक क्वेश्चन आ सकता है कि रशिया का क्या स्टेक है इसके अंदर। तो देखिए रशिया का यहां पर दोहरी चीजें देखने को मिल रही हैं, क्योंकि रशिया यहां पर आपको समझना है कि जो आर्म्स है वो दोनों देश को सप्लाई करता है। ये जो armenia और azerbaijan है दोनों देश को वो आर्म्स सप्लाई करता है और इसलिए यहां पर रशिया का कहना है कि हम एक बैलेंस्ड रोल अपनाएंगे, ऐसा रशिया कह रहा है। लेकिन यहां पर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है दोस्तों, क्योंकि रशिया ने armenia के साथ एक सिक्योरिटी अलायंस किया हुआ है जिसका नाम है C S T O, इसको कहते हैं कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। मैं आपको दिखा देता हूं, बेसिकली ये फॉर्म किया गया था as a collective security treaty 1992, आगे चलकर 2002 में इसका नाम रख दिया गया कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। और ये एक तरह का मिलिट्री अलायंस है, मतलब कि नाटो की तरह है, आप कह सकते हो नॉर्थ, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो उसमें क्या होता है कि किसी भी देश के ऊपर हमला होना, मतलब उन देश जितने भी मेंबर्स हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के, उन, उनके ऊपर हमला होना हो गया। तो एक तरह से यहां पर क्या करना चाहिए था, रशिया को armenia का पूरा सपोर्ट करना चाहिए था, लेकिन यहां पर क्या देखने को मिल रहा है कि रशिया पूरी तरह से सपोर्ट नहीं कर पा रहा है और यहां पर दोनों देशों के बीच में एक तरह से अध्यक्षता करा रहा है। और आप कह सकते हो कि यहां पर एक तरह से हार देखने को मिली armenia की और दूसरी तरफ azerbaijan को काफी हद तक फायदा मिला है। इसके अंदर टोटल छह मेंबर्स हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप देख सकते हो Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और तजाकिस्तान। इन सबकी लोकेशंस आप चाहो तो यहां पर देख सकते हो। बेलारूस भी है इसके अंदर, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, तजिकिस्तान, ये सारे देश आप यहां पर देख पाओगे। और इसके अलावा दो ऑब्जर्वर स्टेट्स भी हैं। तो यहां पर क्या हुआ है कि जो प्रेसिडेंट हैं, के जो प्रेस सेक्रेटरी हैं, रशिया के प्रेसिडेंट के प्रेस सेक्रेटरी, उन्होंने कहा है कि रशिया ने हमेशा बैलेंस्ड पोजीशन अपनाई है और दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है उसको अच्छा रखने की कोशिश की है। लेकिन इन सारी चीजों को देखते हुए ऐसा लगता है कि ये जो ट्रीटी है आपकी कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये बहुत ज्यादा कमजोर हो गई है और मे भी हो सकता है कि ये डिसइंटीग्रेट हो जाए, क्योंकि इसका कुछ मतलब नहीं रह गया। क्योंकि यहां पर एक तरह से अगर armenia के ऊपर हमला हो रहा है azerbaijan की तरफ से, तो रशिया को डेफिनेटली यहां पर दखल देना चाहिए था, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिला। तो लेट्स सी कि इसमें आगे क्या होता है, बट आई होप कि इस वीडियो में आपको लगभग सभी चीजें बेसिक से समझ में आ गई होंगी। जाने से पहले मैं आपको बता दूं, यहां पर मैंने आपको मैप दिखाया था कैस्पियन सी का। I don't know आप में से कितने लोगों ने इस चीज को ध्यान से देखा, लेकिन यहां पर मेरा क्वेश्चन है कि कौन-कौन से देश कैस्पियन सी के साथ बॉर्डर शेयर नहीं कर सकते, नहीं करते हैं। इसका राइट आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए। मैं इसका राइट आंसर अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, और इसके अलावा मैं अपने टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो वहां से भी ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप यहां पर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much.